हेलो बच्चों, good afternoon, welcome to nursery online class. देखिए बेटा, आज मैं आपको इंग्लिश की कॉपी में वर्क करा रही हूँ। सभी बच्चे अपनी इंग्लिश की कॉपी निकालेंगे और आज की डेट डालेंगे। डेट क्या है आज हमारी? ट्वेंटी थ्री डैश, और काम सभी बच्चे करेंगे। Ten dash two thousand twenty one, okay. और यहाँ पर डाल देंगे सी डॉट डब्ल्यू डॉट और ऊपर अपना नेम। आज हम इसमें करेंगे small letter A to F. A B C D की हमने राइटिंग काफ़ी बार करा ली है, अब ए टू एफ कराएंगे। हेडिंग डालो यहाँ पर, पेरेंट्स डाल देंगे, बीच के टू लाइन्स में बनाओ ए, फिर वन फिंगर का गैप छोड़ के पेरेंट्स लिख देंगे हेडिंग, टी ओ टू और एफ। अब सभी बच्चे मेरे साथ मेरी वीडियो ध्यान से देखेंगे और मेरे साथ काम करेंगे, ठीक है। चलिए पहले डॉट लगा देंगे सभी पेरेंट्स। देखो बीच की टू लाइंस में डॉट लगाएंगे ऐसे करके टू, फिर टू फिंगर का गैप छोड़ के फिर भी ऊपर की थ्री लाइंस में डॉट लगाएंगे, फिर बीच में टू फिंगर गैप छोड़ के बीच की टू लाइंस में डॉट लगाएं, ठीक है। फिर टू फिंगर का गैप छोड़ के ऊपर वाली लाइन पर डॉट लगाएं, फिर नीचे आ जाएंगे, फिर बीच की टू लाइंस में डॉट लगाएंगे, फिर टू फिंगर का गैप छोड़ के फोर लाइन में डॉट लगाएंगे, ऐसे करके लगा लिया। चलिए अब सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे ए फॉर एप्पल हमको कैसे बनाना है। देखो आप सी फॉर कैट बनाते हो स्मॉल लेटर का, ऐसे बनाते हो ना। अब इसी को ऊपर मिला दो, हो गया, और इसी के नीचे इसकी टेल निकाल दो, हो गया ए फॉर एप्पल, हो गया। अब बी फॉर बॉल बनाएंगे। देखो यहाँ पे पेंसिल रखेंगे, इसको लाइन को ऊपर ले जाओ ऐसे करके, फिर इसी के लाइन से इसको नीचे ले आओ ऐसे करके, और इसको ऊपर ले जाओ धीरे धीरे करके, और इसको ऐसे कर दो, हो गया बी फॉर बॉल, ठीक है। अब सी फॉर कैट, जैसे आप इस कैपिटल लेटर का बनाते हैं, ठीक है, आपको स्मॉल लेटर का बनाना है। सी फॉर क्या हो गया, कैट। अब हमको क्या बनाना है, डी फॉर डॉग। तो पहले आपको देखो यहाँ पर टू लाइंस में सी बनाना है ऐसे करके, हो गया। फिर इसी लाइन को ऊपर ले जाओ और इसे मिलाते हुए इसको नीचे ले आओ, हो गया D for dog. A B C D, हो गया। अब नीचे आ जाओ। अब आपको ई फॉर एलिफेंट तो जैसे सी बनाते हो ना, आपको वैसे ही ई बनाना। देखो पहले ऐसे करके सी बना लो, फिर इसको ऐसे करके घुमा दो, हो गया। ई ई फॉर एलिफेंट हो गया। अब हमको बनाना है एफ फॉर फिश। तो देखिए पहले फोर लाइन में लाइन करो ऐसे, जैसे जे फॉर जोकर के लिए करते हो, कर लिया, और इसको ऐसे करके घुमा दो बस। फिर पेंसिल रखो और इसको ऐसे करके घुमा दो ये, और बीच में से इसको कट कर दो, हो गया एफ फॉर फिश। आगे समझ में सभी को? इसी तरह आप तो को रिपीट डालेंगे, R E P A P E A T, repeat work. फिर बनाओ टू लाइंस में डॉट लगाओ, यहाँ पे बनाओ ए, पहले सी फॉर कैट बनाओ ऐसे करके, इसको मिला दो, फिर इसके ऐसे करके टेल निकाल दो, हो गया ए फॉर एप्पल। फिर यहाँ पर आ जाओ नेक्स्ट लाइन पर, टू फिंगर का गैप छोड़ के लिखो, यहाँ पर लाइन करो, ऐसे करके करो और इसको ऐसे कर दो। फिर इसकी ऐसे करके टेल ऐसे करके घुमा दो और इसको ऐसे कर दो, हो गया बी फॉर बॉल। अब सी फॉर कैट, ये बना हुआ है, बनाओ ऐसे करके, हो गया सी फॉर कैट। अब क्या बनाना है हमको, डी फॉर डॉग। लाइन करो, देखो ऐसे करो, आराम आराम से बनाओ, ऊपर ले जाओ और इसको ऐसे कर दो, हो गया। फिर नीचे आ जाओ, ई फॉर एलिफेंट बनाओ, यहाँ पे टू लाइंस में डॉट लगाओ, पहले सी बनाओ लो ऐसे करके और इसको ऐसे करके घुमा दो। फिर अब आ जाओ एफ फॉर फिश, यहाँ पे बनाओ, लाइन करो, फोर लाइन में बनाओ, ऐसे घुमा दो, फिर इसको ऐसे करके घुमा दो और बीच में से कट कर दो, हो गया एफ फॉर फिश। इसी तरीके से फिर रिपीट पर डाल लो भली, R E P E A T repeat work, W O R K repeat work. फिर बना लो वाला, आप चाहो तो, नहीं तो कोई बात नहीं। ए फिर B C D E F, बोलो, फिर बनाओ ए, अब बी फॉर बॉल बनाओ ऐसे करके, बी फिर सी अब बनाओ डी हो गया? फिर पहले सी फॉर कैट बना के इसको ऐसे करके घुमा दो, बनाओ ई और एफ़ हो गया इसे हमारा? बोलो। A B C D E F ये हमारा कौन से लेटर है? स्मॉल लेटर अब नेक्स्ट पेज पर आएँगे और homework डालेंगे, ठीक है? डेट क्या है हमारी? Twenty three dash ten dash two thousand twenty one और यहाँ पर डाल दो एच डॉट डब्लू डॉट और ऊपर अपना नेम। आज इसमें हम करेंगे राइटिंग डालो। W R I T I N G writing. और राइटिंग हमको किसकी करनी है? ए बी सी डी की। ठीक है, हेडिंग डालो। ए फिर टू फिंगर गैप छोड़ के लिखो बी फिर टू फिंगर गैप छोड़ के लिखो सी फिर टू फिंगर का गैप छोड़ के लिखो डी इसी तरीके से बनाओ यहाँ पे ए बी सी डी फिर बनाओ ए बी सी डी बनाओ यहाँ पे। ऐसे करके पहले ए बना लो। इसी तरीके से आपको क्लास वर्क और homework दोनों काम कंप्लीट करना है और जल्दी से मंडे को मैम सारा काम आपका चेक करेंगी। सी।